अब B A B com B S C और एम ए एम कॉम करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्ड असाइनमेंट और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers DAV college gate के सामने सिवा।
नमस्कार, NEWS INDIA TAK देख रहे हैं आप और आपको बता दें कि इस समय हम लोग खड़े हैं देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पैतृक आवास जीरादेई। आपको बता दें कि जीरादेई प्रखंड जो है उस प्रखंड में पंचायती चुनाव चल रहा है और पंचायती चुनाव में अभी हम लोग पहुंचे हैं चंदौली गंगौली जो पंचायत है, इस पंचायत में पहुंचे हैं। और अब मैं चाहूँगा कि दिखाएं, आप देखिए भारी समर्थकों के साथ यहाँ पे अब्दुल रशीद जी अपने समर्थकों के साथ वोट मांग रहे हैं और इसी महीने के 12 तारीख को यानी 12 दिसंबर को यहाँ पे चुनाव होने वाले हैं और कई सारे मुखिया हैं जिनका फैसला होने वाला है। कई सारे मुखिया जो चुनाव लड़ रहे हैं। आपको बता दें कि अब्दुल रशीद जी लगातार 10 साल तक यहाँ पे इस पंचायत में मुखिया रहे हैं और कई सारे कार्य उनके द्वारा धरातल पर उतारे गए हैं। आज उसी की समीक्षा करेंगे और उसी के लिए पहुंचे हैं हम इस चंदौली गंगौली पंचायत में, जहां पे हमारे साथ कई सारे लोग जुड़ रहे हैं। आ, सबसे पहले स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
जी, आपका भी स्वागत है और आपके चैनल को स्वागत है कि आप लोग अपना बहुमूल्य समय निकाल करके आज हमारे पंचायत राज चंदौली गंगौली के गांव बंथू श्री राम में, मतलब टोटल जहां जो हमारे चंदौली गंगौली क्षेत्र जो क्षेत्र पड़ता है, इसमें सब आप लोग घूम रहे हैं, कर रहे हैं, जायजा ले रहे हैं। ये बहुत बड़ी अच्छी अच्छी बात है और ये आप लोगों का पहल भी बहुत अच्छा है कि लोग इससे जागरूक हों और काम करने वाले लोगों को वोट दें और बात बनाने वाले लोगों को लोग चोट दें।
क्या लग रहा है जिन वादों के साथ मुखिया जी पिछली बार आए थे और उन्होंने वोट मांगा था, उन उम्मीदों पे मुखिया जी खरा उतर पाए या नहीं?
मुखिया जी पहले भी खड़े खड़े उतरे हुए हैं, स्वयं वो मुखिया थे रशीद भाई जी, और वो खड़े उतरे हैं, आज भी खड़े हैं और वो खड़े उतरेंगे।
लेकिन आपको मालूम है पूरे बिहार में जो पंचायत चुनाव हो रहा है, कई सारे ऐसे पंचायत हैं जहां पे लोगों ने मुखिया को बदल दिया है। यानी आपको बता दें कि लगभग 80% से ज़्यादा पुराने मुखिया की हार हुई। हालांकि मुखिया जीते हैं, ऐसा नहीं जिसने काम कराया है वो जीता भी है। उस परिस्थिति में इस पंचायत को कहाँ देखते हैं?
मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आपका, आपके इस सवाल में भी दम है, लेकिन आप ये भी देख लीजिए कि जो भी और प्रखंडों की जो तुलना आप कर रहे हैं, मैं बिहार की भी तुलना कर रहा हूँ। ठीक है, लोकतंत्र है, लोकतंत्र में जनादेश का पालन करना है, लेकिन आप यह भी देख लीजिए, आंकड़ा उठा करके देख लीजिए कि उसमें भी लोग पुराने लोग जीते हुए हैं। उसमें भी, उसी में हमारे ये लोकप्रिय मुखिया रशीद भाई हैं, जिनकी पुत्र बहू यहाँ पर खड़ी है, यह चुनाव रिकॉर्ड मत से जीतने जा रही है, चूँकि इन्होंने काम किया है। तो जब काम किए हैं तो काम जब किए हैं तो लोग इनकी मजदूरी जरूर देंगे।
भारी समर्थक जुटे हैं, भारी समर्थक जुटे हैं यहाँ पर। कैसा लग रहा है?
हमारे मुखिया जी जो काम किए हैं हमारे पंचायत में बहुत अच्छे काम किए हैं और अच्छे वोट से वो आगे जा रहे हैं और निकलेंगे इंशाअल्लाह उनको कामयाबी मिलेगी।
क्या लग रहा है आप लोग?
हमको बढ़िया लग रहा है इस सब सुन के। हमको इसी उम्मीद पे हम लोग पूरे गांव के पूरे परिवार के साथ हम लोग इनके साथ हैं और हम जहां तक होगा और आदमियों को जुटाएंगे, हम एक साथ इनको जिताएंगे।
सर, एक बहुत महत्वाकांक्षी योजना था नीतीश कुमार का सात निश्चय योजना, जिसमें सबसे महत्वाकांक्षी योजना था नल जल योजना, जिसके तहत शुद्ध जल सबके घरों तक पहुंचाना था। क्या लग रहा है इस पंचायत में?
मैं आपको बता देना चाहता हूं कि नल जल योजना में यह पूरे बिहार की स्थिति है। यह आप जिस पंचायत में खड़े हैं इस पंचायत की स्थिति नहीं है। आप देख रहे हैं कि नीतीश के शासनकाल में अफसरशाही इतना बढ़ गया है कि आम आदमी परेशान है। हमारे मुखिया जी भी जनप्रतिनिधि का क्या कीमत है इस सरकार में, आप ये देख रहे हैं। दूसरी बात मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अभी अभी घटना जो विधानसभा चल रहा था उसमें जो मंत्री होता है उस सरकार होता है, बिहार सरकार माने मंत्री, और मंत्री की गाड़ी जो है रोक दी गई डीएम और एसपी को पार कराने के लिए, जबकि सरकार होता है मंत्री। अब इसी से अंदाज़ा लगा लीजिए कि नीतीश जी का यह जो मिशन जो चल रहा है, शराबबंदी में आप देखिए रहे हैं फेलियर हैं। इसके बाद आप ये नल जल वाला जो
ये कहना चाह रहे हैं कि नल जल योजना भी फेल है।
नहीं, नल जल योजना हमारे यहाँ मुखिया जी के मुखिया जी के प्रयास से, आप जा कर के अन्य लोगों से पूछ लीजिए, और इनके हाँ, इनके प्रयास से पानी मिल रहा है।
पानी मिल रहा है। क्या लग रहा है, पानी मिल रहा है? सही
पानी मिल रहा है सही कह रहे हैं।
मिल रहा है पानी क्या लग रहा है?
हाँ हाँ पानी मिल हाँ हाँ पानी।
पानी मिल
ना पानी मिल रहा है ना, बराबर टाइम से मिलता है।
चलिए आपको बता दें कि कई सारे पंचायत है, लगभग पूरे बिहार का हम लोग दौरा किए हैं। बिहार के अलग अलग जिलों में जब जाते हैं तो सबसे बड़ा जो हम लोग दिक्कत कठिनाई का सामना करना पड़ता है वो ये है कि लोग कहते हैं या तो ठेकेदार पैसा लेके भाग गया, चाहे नल जल योजना जमीन पे ही रह गया, धरातल पे ही रह गया, मतलब उसको जो धरातल पर लाना था, घर घर पहुंचाना था, वो घर घर तक नहीं पहुंचा, सिर्फ और कागजों में रह गया। लेकिन अगर यहाँ पे इनके द्वारा दावा किया जा रहा है कि नल जल योजना का पानी मिल रहा है और लोग इस बात को अगर एक्सेप्ट कर रहे हैं कि पानी मिल रहा है, तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी बात है। आपको एक बार फिर से बात बात बता दें कि इस समय हम लोग जिस प्रखंड में जीरादेई, देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का पैतृक गांव यहीं पे है। यहाँ से महज आपको बता दें कि सात से आठ किलोमीटर की दूरी पर उनका घर है और ये एक आपको बता दें इसलिए भी खास है ये पूरा प्रखंड। बताइए क्या कहेंगे अभी पंचायत को खास करके लेकर जो बारह तारीख को वोटिंग होने वाला है, उसको लेकर क्या कहेंगे?
बस आपसे पहले भी मैंने बता दिया, रिकॉर्ड मत से हम लोग चुनाव जीतेंगे। जैन सलाब आप देख रहे हैं मुखिया जी के पीछे पूरा पंचायत खड़ा है, इसी से अंदाज़ा लगा लीजिए कि उनकी कितनी लोकप्रियता है। बार बार मैं इसी बात को दोहरा दिया। तो हम लोग ये देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की धरती है, मौलाना मजहरुल हक साहब की धरती है और यहाँ पर हिंदू मुस्लिम कौमी एकता का प्रतीक जो पूरा देश और विदेश जानता है। आप जानबे करते हैं मौलाना मजहरुल हक साहब की, उनकी ये धरती है। तो यहाँ पर ये पंचायत में कोई सोचे कि हम हिंदू और मुस्लिम कर लें तो वो उसका मनसूबा हम लोग कुचल डालेंगे।
लोकतंत्र के इस त्यौहार में हिंदू मुस्लिम सब मिल के साथ चल रहे हैं।
सब हिंदू मुस्लिम सब लोग यहाँ पर जो लोग हैं सब लोग इनके साथ खड़े हैं, क्योंकि ये सब ऐसा इनके पास भावने नहीं है। ये हिंदू को भी उतना ही प्यार करते हैं, मुस्लिम को भी उतना ही प्यार करते हैं। तो जो जो सबको लेकर के साथ में चलने का काम करेगा तो निश्चित उसकी लोकप्रियता होगी और जन सैलाब उसके सामने उबड़ उमड़ उमड़ेगा। तो यही सब स्थिति है।
तो आपको बता दें कि जीरादेई प्रखंड चंदौली गंगोली से अभी हम आपको खबर दिखा रहे थे। बारह तारीख को यहाँ पर चुनाव होने वाले हैं और जब चुनाव होंगे चौदह तारीख को जब चुनावी नतीजे आएंगे तो ही पता चलेगा जनता ने यहाँ से किसको इस बार मुखिया बनाया है। हालांकि अब्दुल रशीद जी के साथ एक भारी भीड़ उमड़ रही है, लेकिन ये भीड़ वोट में तब्दील हो पाता है कि नहीं, ये चौदह तारीख को ही पता चलेगा। बता दें कि अब्दुल रशीद जी की जो बहू हैं सैयदा खातून उम्मीदवार का नाम है, वो चुनाव लड़ रही हैं, चुनावी मैदान में है और चौदह तारीख का हम लोग इंतजार करेंगे। बने रहिए NEWS INDIA TAK के साथ।